देखिए क्या क्वेश्चन है जो एग्जाम में आया हुआ है। क्वेश्चन है inverse of the function f x equal to ten power x minus ten power minus x upon ten power x plus ten power minus x। यानी आपसे एफ एक्स दिया है और एफ इनवर्स एक्स पूछा है। मैं आपको क्वेश्चन सॉल्यूशन के साथ concept, tricks, logics, option approach क्या होती है वो भी बताता चलूंगा। सबसे पहले समझिए कि अगर y equal to f x लिखा हुआ है तो अगर मैं इसका इनवर्स बोलूं तो x equal to f inverse y, यानी x के फॉर्म में जब क्वेश्चन को टर्न करते हैं तो वो उसका इनवर्स कहलाता है। अब ध्यान दीजिए कि ये y लिखा है, अगर मैं यहां पर देखूं तो a minus b a plus b जैसा है। अगर आप इसको x के टर्म में कन्वर्ट करोगे तो भी ये लगभग ऐसा ही होगा, यानी a plus b a minus b। आप ध्यान दीजिए इस तरह का इस तरह के फॉर्मेट का कोई भी ऑप्शन नहीं है एक्सेप्ट this, तो इसका आंसर ये होना चाहिए लाइक। अब बात आती है कि इसको करेंगे कैसे, वो बताता हूं। यानी मैं आपको दो तीन अप्रोच बताऊंगा, आप थोड़ा सा अंडरस्टैंड करेंगे तो आप क्वेश्चंस को देखते ही सॉल्व कर सकते हैं। ये क्यों लिखा है वो बताता हूं। देखिए आपके पास एक फंक्शन था y equal to ten power x minus ten power minus x upon ten power x plus ten power minus x। सबसे पहले आप चाहें तो इसे ऐसा भी लिख सकते थे y equal to ten power two x minus one upon ten power two x plus one, right. इसको one upon ten power x लिखा, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो आपको मिला y into ten power two x plus one equal to ten power two x minus one. आपने टेन पावर टू एक्स को कॉमन लिया तो ये मिला y minus one equal to, ये y था, equal to minus y minus one. आप ऐसा भी बोल सकते थे ten power two x equal to y plus one upon one minus y। अब ले लीजिए लॉग, देखिए बेस टेन के साथ दिया है, तो जब आप लॉग लेंगे तो log base ten to ten power, ध्यान दीजिएगा, log base ten ten power two x equal to log base ten one plus y upon one minus y। अब लॉग की आपको प्रॉपर्टी पता है, log m power n n log m होता है and log base a a हमेशा वन होता है। इसका मतलब ये हुआ कि मैं इसको ऐसा लिख सकता था टू एक्स इक्वल टू, ये तो वन हो गया, log base ten one plus y upon one minus y। तो इसका मीनिंग ये हुआ x आपको मिल गया one by two log base ten. अच्छा x जो होता है वो एक्चुअल में कहलाता है एफ इनवर्स वाई, तो आपको एफ इनवर्स वाई मिला। अब आप y के प्लेस पे अगर x रख देंगे तो एफ इनवर्स एक्स कहलाएगा। देखिए यही एक ऑप्शन है जो मैंने आपको लॉजिक बताया कि आप इसको कंपोनेंडो डिविडेंडो, इसको जैसे यहां पर चाहते तो कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा के भी कर सकते थे इस वाली स्टेप के बाद, तो उससे उसी फॉर्मेट का आंसर मिलता जो एक ही ऑप्शन था। अगर थोड़े लॉजिकल तरीके से आपने पढ़ा होता तो ये क्वेश्चन आप देखते ही सॉल्व कर सकते थे। नोट कर लीजिए क्वेश्चन को।